Asia cup T20 cricket में आज भारत और पाकिस्तान की टीमें एक बार फिर आजमाइश के लिए मैदान में उतरेंगी। ये मैच दुबई इंटरनेशनल स्टेडियम में भारतीय समय के अनुसार शाम 7:30 पर शुरू होगा। मुकाबला रोमांचक होने की पूरी संभावना है। इस मैच को जीतकर team india खिताब के लिए अपना दावा बरकरार रखने की कोशिश करेगी। पिछले मुकाबले में भारत ने पाकिस्तान को 5 विकेट से हरा दिया था। हालांकि चोट के बाद रविंद्र जडेजा के बाहर होने से team india को झटका लगा है। उनकी जगह अक्षर पटेल को शामिल किया गया है। वहीं सबकी नजरें एक बार फिर से पूर्व कप्तान virat kohli पर भी टिकी है। विराट इंटरनेशनल क्रिकेट में पिछले 3 सालों से कोई शतक नहीं लगा पाए हैं। ऐसे में उनकी कोशिश आज बड़ा स्कोर खड़ा करने की होगी। उधर पाकिस्तान की टीम भी खिलाड़ियों की फिटनेस से जूझ रही है। पाकिस्तान के तेज गेंदबाज शहनवाज दहानी मांसपेशियों में खिंचाव की वजह से टूर्नामेंट से बाहर हो गए। शाहीन शाह अफरीदी और वसीम जूनियर के बाद दहानी टूर्नामेंट से बाहर होने वाले पाकिस्तान के तीसरे तेज गेंदबाज हैं। और अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे क्रिकेट एक्सपर्ट राकेश रंजन जी जुड़ चुके हैं। जी राकेश जी, अहम मुकाबला है आज का, जाहिर है दोनों टीमें पूरा जोर लगाएंगी, लेकिन मैच से पहले जडेजा का बाहर होना टीम के लिए बड़ा झटका माना जा रहा है। क्या स्ट्रेटजी हो सकती है टीम की आज?
टीमें पूरा जोर लगाएंगी तो जब मुकाबला भारत और पाकिस्तान की होता है तो ये एक चीज हम देखते हैं कि जो जोर जो लगाया जाता है कुछ वो एक्स्ट्रा जोर लगाया जाता है। तो दोनों ही टीमें अपना मोर देन 100% देना चाहेंगी। और जैसा आपने कहा कि रविंद्र जडेजा के टीम से बाहर होने पर टीम के लिए इसे आप एक झटका मान सकती हैं। ठीक इसी तरह से जिस तरह से कि पाकिस्तान के लिए भी दहानी बाहर हो गए हैं साइड स्ट्रेन की वजह से, जडेजा नी इंजरी की वजह से बाहर हुए हैं। तो दोनों ही टीम जो है वो अपने प्लेइंग 11 में चेंज करने के लिए मजबूर है, उसे चेंज करना ही पड़ेगा जो पिछला मैच इन दोनों टीमों ने आपस में खेला था उस टीम से। तो जडेजा की जगह पे अक्षर पटेल को टीम में शामिल किया गया है। आज वो प्लेइंग 11 में होते हैं या नहीं ये तो टॉस के बाद ही पता चलेगा। लेकिन जो दो चेंजेस आज team india में कम से कम हमें देखने को मिल सकते हैं, एक जडेजा की नहीं खेलेंगे और एक आवेश खान भी जो है उनकी तबीयत ठीक नहीं है और उससे लगता है कि आज का मैच जो है वो भी नहीं खेल रहे। तो आवेश की जगह पे अश्विन टीम में आएंगे ऐसी उम्मीद सभी को है। हाँ, लेकिन जडेजा की जगह पर किसे लिया जाता है ये देखना होगा, क्योंकि टीम को बैलेंस भी करने की एक बात है। अक्षर पटेल एक परफेक्ट रिप्लेसमेंट हो हैं उनके और टीम में भी उनको ये जगह मिल सकती है। लेकिन ये भी हो सकता है कि बैटिंग ऑर्डर बढ़ाने के लिए कुछ और चेंजेस भी हमें देखने को मिले। हम ये देख सकते हैं कि ऋषभ पंत आज का मैच खेलें, लेकिन अगर वो खेलते हैं तो किसकी जगह, ये देखना दिलचस्प होगा कि क्या उन्हें राहुल की जगह टीम में शामिल किया जाता है या दिनेश कार्तिक की जगह। क्योंकि जब राहुल द्रविड़ ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा कि भारतीय टीम में पहली चॉइस का विकेटकीपर कोई नहीं है, मतलब हम समय के अनुसार हॉर्सेस फॉर कोर्सेज वाली बात उन्होंने की कि जब जिसकी जरूरत होगी हम उसे खिलाएंगे। तो अब चूंकि जडेजा टीम से बाहर हुए हैं, वो एकमात्र टीम में लेफ्ट हैंडर बैट्समैन थे जो कि ऊपर के ऑर्डर में भी आके खेल सकते थे, तो उस स्थिति में हो सकता है कि दिनेश कार्तिक की जगह पर आप ऋषभ पंत को भी आज खेलते हुए देख सकती हैं।
हालांकि पाकिस्तान के भी खिलाड़ी, खासकर उनके जो बॉलर्स हैं, वो भी अपने फिटनेस से जूझ रहे हैं। भारत से पिछला मुकाबला हार चुका है, टीम पर इसका कितना मनोवैज्ञानिक असर पड़ेगा?
देखिए, जो आपके दहानी टीम से बाहर हुए हैं और पाकिस्तान की टीम ने हांगकांग के खिलाफ जो गेंदबाजी यूनिट के तौर पे प्रदर्शन किया है, किसी भी टीम को चाहे वो किसी भी स्तर का हो, 38 रनों पर समेट देना एक बहुत बड़ी बात होती है। तो उस गेंदबाजी प्रदर्शन के बाद से पाकिस्तान की टीम का जो गेंदबाजी यूनिट है वो सातवें आसमान पर है और यही वजह है कि पाकिस्तान में भी जो वहां के लोग हैं उनकी उम्मीदें अपनी टीम से बढ़ गई हैं। लेकिन अनुष्का, जो सबसे बड़ा फर्क होता है वो होता है कि पिछला मैच जो था लीग मैच था जो कि पिछले संडे को हुआ था, तो अब उसे भूल जाने का समय है। आज एक नया दिन है, एक नई शुरुआत करनी होगी और ये सुपर फोर का मैच है, ये भी ध्यान देना होगा। आप जानते हैं कि जब आप बड़े स्टेज में टूर्नामेंट के एंटर करते हैं तो दबाव और बढ़ जाता है। जैसा आपने देखा कि अफगानिस्तान की टीम ने लीग में बहुत ही अच्छा प्रदर्शन किया था, लेकिन सुपर फोर के पहले मैच में जिस श्रीलंका को उसने 10 ओवर में पराजित कर दिया था लीग मैच में, कल 175 रन बनाने के बाद भी हार गई अफगानिस्तान की टीम। तो बड़े मुकाबले जो होते हैं वहां पर कई बार मानसिक दबाव इतना ज्यादा बढ़ जाता है कि टीमें चोक कर जाती हैं। तो ये जो है अब एक सुपर फोर के मुकाबले शुरू हो रहे हैं, तो ये पिछले मैच से अलग मैच होगा। पाकिस्तान का जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जो मिडिल ऑर्डर है वो इनएक्सपीरियंस्ड है, तो अगर भारतीय टीम शुरुआती विकेट लेने में सफल होती है जैसा कि वो पिछले मैच में करने में सफल हुई थी, तो फिर जो इनएक्सपीरियंस्ड बैटिंग ऑर्डर है वो इस बड़े मैच का दबाव झेल पाएगी या नहीं झेल पाएगी, ये देखना दिलचस्प होगा। और वहां पर एक मौका होगा कि भारतीय टीम पाकिस्तानी टीम के अंदर पेनिट्रेट कर जाए और उसे एक कम स्कोर पर समेट दे।
हालांकि आज का जो मैच है वो काफी रोमांचक रहेगा, तो सबकी नजरें जो है पूर्व कप्तान virat kohli पर टिकी है। तो क्या लगता है आज विराट कोई धमाका कर सकते हैं?
जैसा कि कोच ने भी कहा कि विराट से बड़ी उम्मीदें हैं कि वो कुछ नया करने का और कुछ बड़ा करने का वो प्लान कर रहे हैं। तो कह सकते हैं कि एक तरह से कोच राहुल द्रविड़ को भी उम्मीद है कि विराट जो है अब सुपर 4 के मैचेस में कुछ धमाका करेंगे। हो सकता है आज के मैच में ही वो धमाका देखने को मिल जाए, तो इससे बेहतर और कुछ नहीं हो सकता कि वो एक बड़ी पारी खेलें। और यही होता है अनुष्का, जो बड़ा खिलाड़ी होता है ना वो बड़े स्टेज पर बड़ा परफॉर्मेंस करता है। तो ये हो सकता है कि आज वो स्टेज सेट है, वो ये एक बड़ा मौका है, पाकिस्तान के साथ मैच है, सुपर 4 का मैच है, तो virat kohli जो है एक बड़ी पारी खेले। न सिर्फ virat kohli, rohit sharma भी ड्यू हैं एक बड़ी पारी के लिए। तो अब आप कह सकते हैं कि आज भारतीय खेल प्रेमी जो हैं, जो भारत के जो टॉप 2 बैट्समैन हैं, उनसे उम्मीद करेंगे कि वो एक बड़ा स्कोर बनाए, क्योंकि अगर वो एक बड़ा स्कोर बना देते हैं तो टीम का स्कोर अपने आप ही बड़ा हो जाएगा और फिर पाकिस्तान की टीम के लिए परेशानियां खड़ी हो जाएंगी।